Hello friends, welcome to codemeta channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे replace की, कि अगर हमें किसी स्पेसिफिक string से, किसी जगह से हमें कोई वर्ड, स्पेसिफिक वर्ड हटाना है या कोई लेटर हटाना है तो उसे हम किस तरीके से करते हैं। अब जो लेटर होता है, हो सकता है वो एक बार हो और नंबर ऑफ़ टाइम्स हो, तो हम उसे किस तरीके से हटाते हैं। इसके लिए चलते हैं हम हमारे नोटपैड एडिटर में। यहाँ पे हम देखते हैं कि हम किस चीज़ की बात करने वाले हैं। हम string replace और string replace all की बात करने वाले हैं। String replace का मतलब क्या होता है कि जो replace होता है, जो replace method होता है, वो क्या करता है कि ओनली वन टाइम, जो भी फर्स्ट टाइम मैच होता है वर्ड, सिर्फ उसको replace करता है आपके मेंशन किए हुए वर्ड से या लेटर से। और replace all क्या करता है कि जितनी भी टाइम replace all, जितनी भी टाइम string में अगर वो वर्ड आता है तो उसे उतनी ही टाइम वो replace कर देता है, चाहे एक हो, चाहे दो हो, चाहे सौ हो, चाहे इन्फिनिटी टाइम हो। अब string replace का जो syntax होता है वो क्या होता है, S T R dot replace, suppose करो हमने जो वर्ड था, हमारे पास एक string थी, इसमें हमने एम को आर पी से replace कर दिया, और replace all में क्या होता है, इस तरीके से एक कैपिटल आ जाता है और बाकी सेम का सेम रहता है जो syntax होता है। ठीक है, क्या कर रहे हैं हम, हमारा जो लेटर है इसमें से हम एम को, यानी हमारे इस वाले वर्ड को आरपी से replace कर रहे हैं, और यहाँ पे एम देखोगे आप लास्ट में भी है दो बार, ठीक है, और हम इसे replace करेंगे। इसके लिए हमने क्या किया, स्क्रिप्ट के अंदर एक रन फंक्शन बनाया जिसके अंदर हमने लेटर्स ले लिए। ठीक है, इसमें एम यहाँ पे भी है और लास्ट में भी है। एम को हमने एक बार आरपी से replace कराया है और एक बार replace all किया है एम को आरपी से। ठीक है, नाउ अब क्या करते हैं, हम दोनों को प्रिंट कराते हैं। अब प्रिंट को देखने के लिए हम चलते हैं हमारे ब्राउज़र में। ब्राउज़र में आए, हमने इसको रिलोड किया तो हमने क्या देखा कि हमारे पास जो था ये string थी, इसको हमने replace करा रहे थे, और तो इसने क्या किया, देखो आ, ये रहा एल के बाद एम को आरपी से replace कर दिया, लेकिन लास्ट वाले एम दोनों सेम ही रहे हैं। लेकिन अगर हम replace all का यूज़ कर लेते हैं तो इसने इस एम को भी replace किया है, ये वाले एम को भी replace किया, और लास्ट वाला जो एम था उसको भी replace किया, यानी सारे एम को replace कर दिया है। तो इस तरीके से हम replace और replace all का यूज़ करते हैं। होप दोस्तों आपको समझ आया होगा string के अंदर अगर replace का यूज़ करना है हमें तो वो किस तरीके से करते हैं। इसी तरीके की और वीडियो के बारे में जानने के लिए आप codemeta चैनल को SCRIBE कीजिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट मेथड में, तब तक के लिए take care and good bye.